हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का। आशा करती हूँ कि आप सभी बच्चे स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। कल आपने पारिवारिक आय चैप्टर का पहला टेस्ट दिया था, आज आपका दूसरा टेस्ट है। आशा करती हूँ कि सभी बच्चे तैयारी के साथ आए होंगे। तो सभी बच्चों को टेस्ट के लिए बेस्ट विशेस। हमेशा की तरह आपके पास टेस्ट स्टार्ट करने से पहले कॉपी पेन ज़रूर होना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टेस्ट। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से आय बढ़ाने का तरीका है बच्चों के संभाल के अंदर खोलकर, दूसरा है बचे हुए धन को घर पर रखकर, या धन को बजट के बिना व्यय करके, या उपरोक्त सभी। तो ये चार ऑप्शन दिए हैं, इन चारों में से आपको बताना है कि आय बढ़ाने का तरीका कौन सा है। नेक्स्ट है, पारिवारिक बजट में दिया जाता है, क्या दिया जाता है? भविष्य की आय का ब्यौरा, या भविष्य के व्यय का ब्यौरा, या भविष्य में होने वाली आय और व्यय दोनों का ब्यौरा, या भविष्य के साधनों का ब्यौरा। तो आपको बताना है कि जो पारिवारिक बजट हम बनाते हैं उसमें क्या दिया जाता है। तीसरा प्रश्न है, आय बढ़ने के साथ खर्चों में क्या होती है? वृद्धि होती है, कमी होती है, या कोई फर्क नहीं पड़ता, या इनमें से कोई भी ठीक नहीं है। नेक्स्ट है, एक सफल बजट में गुण होना चाहिए लचीला, यथार्थवादी, आवश्यकताओं के अनुकूल, या उपरोक्त सभी। पांचवा क्वेश्चन है, किस प्रकार का बजट उत्तम होता है? बचत का बजट, घाटे का बजट, या संतुलित बजट, या उपरोक्त सभी। नेक्स्ट, जीवन के किस चक्कर में अधिक आय की आवश्यकता होती है? आरंभिक काल में, विस्तार काल में, परिवार सिकुड़ने की अवस्था में, या इनमें से कोई भी आंसर आपका ठीक नहीं है। सातवां क्वेश्चन है, संयुक्त परिवार में खर्च होता है, अधिक होता है, कम होता है, सामान्य होता है, या इनमें से कोई भी नहीं। नेक्स्ट, उपयोग के नियम किस अर्थशास्त्री द्वारा दिए गए हैं? एंजल के द्वारा, प्राग के द्वारा, हावर्ड ने दिए, या प्याजे ने दिए। तो इन चारों में से आपको बताना है कि उपयोग के नियम किस अर्थशास्त्री द्वारा दिए गए हैं। नेक्स्ट है, पारिवारिक जो बजट बनाते हैं उसके चरण कौन कौन से हैं? आयोजन, नियंत्रण, मूल्यांकन, या उपरोक्त सभी। दसवां प्रश्न है कि घरेलू व्यय के हिसाब को लिखित रूप में करने को क्या कहते हैं? बचत कहते हैं, बजट कहते हैं, या रिकॉर्ड, या इनमें से कोई भी नहीं। नेक्स्ट है, बजट बनाने के लाभ है आय और व्यय में संतुलन रखना, उचित मदों पर खर्च करना, या लक्ष्य स्पष्ट हो जाते हैं इससे, या उपरोक्त सभी। तो इन चारों में से बताना है कि बजट बनाने के क्या लाभ है। अगला प्रश्न है, त्योहारों पर किया जाने वाला व्यय होता है निर्धारित व्यय होता है, अर्ध निर्धारित व्यय होता है, या अतिरिक्त व्यय होता है, या उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, खर्च की आवश्यक मद कौन सी है? भोजन, कपड़ा, मकान, या इनमें से कोई भी नहीं।
अगला है, खर्च के प्रकार है। कौन कौन से हैं? निर्धारित, अर्ध निर्धारित, गैर निर्धारित या उपरोक्त सभी। पंद्रहवां प्रश्न है, कार्य सरलीकरण के द्वारा हम किसकी बचत कर सकते हैं? समय की, शक्ति की, धन की या समय और शक्ति दोनों की। नेक्स्ट है, मानवीय साधन है, क्या है? समय, धन, सार्वजनिक सुविधाएँ या इनमें से कोई भी नहीं। इनमें बताना है कि मानवीय साधन कौन सा है। सत्रहवां प्रश्न, आय जो साधारणतया धन व्यय करने पर प्राप्त हो वह क्या कहलाती है? वेतन, लाभांश, अप्रत्यक्ष आय या पारिवारिक आय। अगला है, वह वस्तुएँ और सेवाएँ जो मुद्रा द्वारा क्रय विक्रय के बाद प्राप्त होती है, जिनसे व्यक्ति अपनी आवश्यकताएँ पूरी करता है, क्या कहलाता है? प्रत्यक्ष आय, अप्रत्यक्ष आय, मौद्रिक आय या मानसिक आय। नेक्स्ट है, खर्च कितने प्रकार के होते हैं? एक, दो, तीन या चार। अगला प्रश्न है, पारिवारिक बजट के प्रकार हैं। बचत का बजट, घाटे का बजट या संतुलित बजट या उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, अवकाश काल का उचित प्रयोग करके हम किसको बढ़ा सकते हैं? पारिवारिक आय को, आत्मिक आय को, मौद्रिक आय को या उपरोक्त सभी को। नेक्स्ट है, प्राथमिक आवश्यकता नहीं है, भोजन, कपड़ा, मकान या शिक्षा। इन चारों में से आपको बताना है कि प्राथमिक आवश्यकता कौन सी नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित मदों में व्यय करने के लिए आप किसको सबसे अधिक प्राथमिकता देंगे? विदेश यात्रा के लिए जाना या फ्रिज खरीदना या सर्दियों के लिए पर्याप्त ऊनी कपड़ों की खरीदारी करना या नया सोफा सेट खरीदना। तो इन चार जो मत दिए हैं इनमें सबसे प्राथमिकता आप किसको दोगे? नेक्स्ट है, आत्मिक आय से आप क्या समझते हैं? विभिन्न स्रोतों से प्राप्त धन, प्राप्त सेवाएँ और सुविधाएँ या विभिन्न स्रोतों से प्राप्त आय के व्यय से होने वाली संतुष्टि या उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, मानवीय साधन, अमानवीय साधन तथा सेवाएँ किसको बनाती हैं? आय को, व्यय को, वेतन को या स्तर को, रहने के स्तर को। नेक्स्ट है, घरेलू हिसाब किताब रखने के क्या लाभ होते हैं? खर्च का हिसाब हो जाता है, अधिक व्यय पर अंकुश लग जाता है, या धन की प्राप्ति और व्यय का अनुमान हो जाता है, या उपरोक्त सभी ठीक है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष आय के अंतर्गत क्या चीज़ें आती हैं? डॉक्टर की सुविधा, मकान की सुविधा, आने जाने की सुविधा या उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, पारिवारिक आय की वृद्धि का साधन है धन की मितव्ययता, लघु उद्योग, समय का उचित उपयोग या उपरोक्त सभी।
उनतीसवां क्वेश्चन है कि किस साधन के प्रयोग से हम लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं? ज्ञान, ऊर्जा, कौशल और योग्यता या उपरोक्त सभी से। मतलब ये चार साधन दिए आपको, इनमें से किस से हम अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन हमारा है, सार्वजनिक साधनों के प्रयोग से आय में वृद्धि किससे संबंधित है? वास्तविक आय से, मौद्रिक आय से, आत्मिक आय से या उपरोक्त सभी से। तो ये हमारे आज के टेस्ट के तीस क्वेश्चन थे। आशा करती हूँ सभी बच्चों ने इनके आंसर नोट कर लिए होंगे। यहाँ आपको आंसर की दी हुई है, यहाँ से आप अपने आंसर मैच करें। प्रत्येक ठीक आंसर का एक अंक होगा, तो जितने आपके ठीक आंसर आते हैं उनको टोटल करके जितना आपका स्कोर बनता है, टोटल नंबर बनते हैं, वो आप कमेंट सेक्शन में अपने name, father name, class, section और रोल नंबर के साथ ज़रूर लिखें। Thank you बच्चों, मिलते हैं कल नेक्स्ट टेस्ट टेस्ट में। तब तक के लिए आप अपनी अच्छी तैयारी करते रहना।